हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel competitive funda पर। दोस्तों, आज का ये वीडियो मुझे इसलिए बनाना पड़ रहा है क्योंकि बहुत सारे बच्चे इस चीज़ को लेकर परेशान हो रहे हैं कि सर के वास्तव में जो है री एग्ज़ाम हो सकता है या फिर जो हमने एग्ज़ाम दिया था वो कैंसिल भी हो सकता है, क्या हमें रनिंग की तैयारी कंटिन्यू करते रहना चाहिए या फिर कोई दूसरे एग्ज़ाम की भी तैयारी स्टार्ट कर देनी चाहिए। अगर आपके भी मन में इस तरह के प्रश्न हैं तो आपको ये वीडियो ज़रूर देखना चाहिए। मैं आपको अपने पर्सनल अनुभव के तौर पर राय दूँगा कि आपको आगे क्या करना है, साथ ही साथ भर्ती बोर्ड की आगे की प्रक्रिया के लिए क्या तैयारी चल रही है वो भी आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए सबसे पहले मैं बात कर लेता हूँ री एग्ज़ाम के लेकर कि क्या वास्तव में री एग्ज़ाम हो सकता है। तो देखिए, री एग्ज़ाम की पॉसिबिलिटी बहुत ही कम है, यानी कि ना के बराबर है। लेकिन आपको ये ध्यान रखना है कि हो सकता है इस भर्ती की प्रक्रिया में जो है डिले हो, ठीक है। चांसेस ये हैं कि अभी तक की जो प्रक्रिया चल रही है उस हिसाब से तो ठीक ठाक चल रहा है, संभावना ये है कि जनवरी तक आपकी रनिंग भी हो जाए, लेकिन ये हो सकता है कि ये भर्ती प्रक्रिया लंबी चले, ठीक है। तो इस चीज़ को लेकर आपको एक माइंड में चलना है, क्योंकि आप अगर ऑलरेडी तैयारी में हैं और आप अगले एग्ज़ाम की तैयारी नहीं कर रहे हैं सिर्फ ये मान के कि आपको तो अभी इस एग्ज़ाम में आपका हो जाएगा, तो ये आप गलती कर रहे हैं। मुझे लगता है आपको और भी जो यूपी के अंदर वैकेंसी आने वाली है या एसएससी और बैंक वगैरह की आप तैयारी करते हैं तो आप उसकी लगातार एग्ज़ाम की तैयारी करते रहिए और उन एग्ज़ाम को भी आपको देते रहना चाहिए। यहाँ पर क्या है, आपने रिटन एग्ज़ाम दे चुके हैं, अब आपका जो मैक्सिमम वर्क है वो ख़त्म हो चुका है, बस एक काम आपको बचा है रनिंग का। जब तक वो नहीं हो जाती तब तक थोड़ा सा आपके माइंड में रहेगा कि रनिंग की तैयारी का आपको करनी है, तो उसकी तैयारी आप करते रहिए। रनिंग के लिए आपको मैंने पूरा बताया हुआ है किस तरह से आपको रनिंग की तैयारी करनी है, ठीक है। वो वीडियो आपने नहीं देखा है तो उस वीडियो को देख लीजिएगा, ठीक है। उसका लिंक आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उसमें मैंने सारा कुछ बताया हुआ है कि किस तरह से आपको रनिंग की तैयारी करनी है। ठीक, साथ ही साथ अगर आपको रनिंग से रिलेटेड कोई भी समस्या आ रही है, जैसे कि आप रनिंग करने जा रहे होंगे तो आपके पैर में प्रॉब्लम होने लगी होगी, दर्द होता होगा, ठीक है। आगे की तरफ आपने देखा होगा सिन पेन आपके होने लगता है अगर आप किसी हार्ड जो ट्रैक पर दौड़ते हैं या रोड वगैरह पे दौड़ते हैं, तो आपको करना क्या है, देखिए दर्द आपको होगा, ऐसा नहीं है रनिंग में ऐसा नहीं है कि आपको दर्द नहीं होगा, लेकिन वो दर्द आपको कैसे दूर करना है वो आपको देखना है। दर्द को दूर करने के लिए आपको पैरों की अच्छे से मालिश करनी है, ठीक है। और दूसरा आपको जो है डेली दौड़ते रहना है, बस इतना कर सकते हैं। आपको बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है तो उस दिन आप ज़बरदस्ती ना करें शरीर के साथ, थोड़ा वॉक ज़रूर करें, लेकिन ऐसा ना हो घर में बैठ जाएंगे, उससे क्या है आपका जो दर्द है वो और बढ़ जाएगा। यानी कहते हैं ग्राउंड का जो दर्द होता है वो ग्राउंड से ही ख़त्म होता है। तो दर्द को लेके आपको परेशान नहीं होना, आपको अगर दर्द हो रहा है पैरों में, बॉडी में, तो वो अपने आप ख़त्म हो जाएगा अगर आप रेगुलर कंटिन्यूटी बनाए रखेंगे, ठीक है। लेकिन लगातार आप पैरों की मालिश वगैरह करते रहिए और डाइट का अपना प्रॉपर ध्यान रखिए, और साथ ही साथ जब भी आप रनिंग करें तो उससे पहले वार्म अप वगैरह ज़रूर कर लें, ठीक है। वार्म अप आप नहीं करेंगे तो वहाँ पर भी आपको दिक्कत आती है। अब बात कर लेते हैं कि क्या अब मुझे दूसरे एग्ज़ाम की भी तैयारी स्टार्ट कर देनी चाहिए। तो मैंने आपको पहले भी बताया, अब भी बता रहा हूँ, क्योंकि होता क्या है, कोई भी भर्ती प्रक्रिया हो यूपी के अंदर खास करके चार से पाँच साल का समय ले लेती है, ठीक है। और ख़ास करके दरोगा की भर्ती की आपने देखा है, एक पंचवर्षीय योजना ज़रूर बनाती है। तो कहीं ना कहीं इस भर्ती के साथ ऐसा ना हो जाए, ऐसा संभावना कम है, लेकिन फिर भी अगर ऐसा होता है तो आपके पास एक बैकअप होना चाहिए। इसलिए आपको मैं यही राय दूंगा कि आप अगर अच्छे से तैयारी करने वाले हैं और आप दूसरे एग्ज़ाम की तैयारी कर सकते हैं तो आने वाले समय में आपको लेखपाल की भर्ती आने वाली है, ठीक है। और आपको जो है रेडियो ऑपरेटर की भर्ती आएगी, कांस्टेबल की भर्ती आएगी, ठीक है। यूपी ट्रिपल एस सी की तरफ से एक दो और भर्तियाँ आ सकती हैं। तो आपको लगातार सभी चीज़ों पर फोकस करना है। देखिए, अगर आपकी कहीं अदर ज्वाइनिंग भी हो जाती है, मान लिया आपने एसएससी वगैरह में किया, क्योंकि वहाँ तो जल्दी प्रक्रिया हो जाती है, तो या बैंक वगैरह में एक दो साल में अगर आपका ज्वाइनिंग हो जाता है और यहाँ नहीं होता है तो बाद में आप स्विच करके इधर आ सकते हैं, ठीक है। लेकिन आपके पास एक बैकअप रहेगा ना कि आपके पास ऑलरेडी एक जॉब रहेगी, तो आप इस चीज़ पे, अब यहाँ तो आपको कोई काम करना नहीं है, आपने रिटर्न का एग्ज़ाम क्वालिफाई अगर आप निकाल चुके हैं, आपके जो भी नंबर आ रहे हैं, तो अब ऐसा तो हो नहीं सकता कि उस एग्ज़ाम में आप दोबारा दे देंगे तो कोई नंबर आपके बढ़ जाएंगे। अरे वो तो वही रहेंगे, अगर आपके 110 हैं तो 110 ही रहेंगे, आपका होगा हो जाएगा, नहीं होगा तो नहीं होगा। बस आपको यहाँ एक रनिंग करनी है, वो अच्छे से करते रहिए, उसको आपको क्वालिफाई कर देना है। तो बैकअप में आपको दूसरी जॉब भी अगर होती है तो बहुत सही रहेगा, अदरवाइज़ आप परेशान हो सकते हैं, ठीक है। अब अगली बात कर लेते हैं कि भर्ती बोर्ड की इस चीज़ को लेकर क्या, मतलब आगे की प्रक्रिया को लेकर क्या स्थिति है, भर्ती बोर्ड क्या तैयारी कर रहा है। तो देखिए, भर्ती बोर्ड की बात करूं, जैसे कि आप सभी ने देखा इतना सारा जो स्कैम वगैरह लेकर ट्विटर वगैरह अभियान चला, इससे भर्ती बोर्ड की तरफ से भी जवाब आया था। तो वो सब चीज़ें देखकर ऐसा नहीं है कि उनको नहीं पता है, तो वो भी ये चाहते हैं कि जो प्रक्रिया है बहुत ही जल्दी से हो जाए, क्योंकि अभी तक कोर्ट केसेस वगैरह जो स्टार्ट हुए हैं, आज से जो हाई कोर्ट की बात करूँ तो छुट्टियाँ भी उसकी पड़ गई हैं। तो अब जो है तीन तारीख को, लगभग तीन जनवरी को कोर्ट खुलेगा। तो इस बीच संभावना यह है कि भर्ती बोर्ड ये चाहेगा कि जल्द से जल्द जो है आपका री रिवाइज्ड आंसर की जारी हो जाए और रिवाइज्ड आंसर की जो फाइनल रहे, इसके बाद कोई और आंसर की ना आए, ठीक है। क्योंकि हुआ क्या था, 2016 की भर्ती में चार आंसर की आई थी, मैं आपको लगातार बताते जा रहा हूँ। तो हो सकता है इस बार ना आए, फाइनल आंसर की आ जाए एक ही बार में, और उसके बाद जो है आपका dv pst के लिए रिजल्ट जारी हो जाए तुरंत, जो है dv pst का रिजल्ट के बाद दो चार दिन के अंतर पर ही आपके जो DVPST के एडमिट कार्ड होते हैं वो जारी हो जाएंगे। और वो जैसे ही जारी होंगे तो देखिए वहाँ पर जो कैंडिडेट हैं DVPST के लिए लगभग मुझे जो लगता है पैंतीस से चालीस हज़ार के आसपास लगभग कैंडिडेट DVPST में कॉल किए जाएंगे। तो अगर इतनी ज़्यादा संख्या में होंगे तो कहीं ना कहीं DVPST में टाइम भी लगेगा, क्योंकि पिछली बार की आपकी बताऊं 2016 की जो भर्ती थी उसमें जो कैंडिडेट थे लगभग बारह हज़ार कैंडिडेट थे, ठीक है। बारह हज़ार कैंडिडेट का लगभग छः दिन या पाँच छः सात दिन लगभग चला था ये प्रक्रिया। तो अब आप मानिए पैंतीस से चालीस हज़ार होंगे तो मुझे लगता है अगर बहुत अच्छे से चलेगी तो लगभग फिर भी दस दिन के आसपास लग जाने हैं, तो दस दिन लगेंगे। अब उसके बाद रनिंग हुई थी यानी दो चार दिन के गैप के बाद, लेकिन यहाँ पर ये हो सकता है कि साइड ही साइड आपका DVPST चलता रहे और जिसका मान लिया पहले या दूसरे दिन में DVPST हो गया उसके अगले पाँच या छः दिन के बाद साइड में रनिंग भी आपकी चलती है, क्योंकि रनिंग जो होती है आपकी किसी भी PSC में या फिर कोई पुलिस लाइन में होती है, ठीक है। पुलिस लाइन में आपका जो ग्राउंड होता है उसमें होती है, ये आपका होता है, ये भी एक पुलिस लाइन में ही आपका होता है, लेकिन ये अंदर चलता रहता है, जो भी आपके रूम में ज़्यादा कुछ इसमें नहीं रहता। इसमें आपको सिर्फ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है और आपका जो भी मानक है वो चेक होते हैं। तो ये प्रक्रिया आपकी इस तरह से चल सकती है। भर्ती बोर्ड अगर इसको जल्दी से निपटाना चाहेगा तो इस तरह की प्रक्रिया रखेगा और उम्मीद ये है कि जनवरी लास्ट तक अगर वो इस प्रक्रिया को निपटा देता है तो प्रक्रिया लगभग भर्ती बोर्ड के हैंड से पूरी हो जाएगी। उसके बाद अगर मान लिया बाई चांस कोई कोर्ट केस वगैरह ऐसा कुछ फंसता है तो उसमें अब ये नहीं होगा भर्ती बोर्ड को कि कोई प्रक्रिया करानी है, ठीक है। तो हो सकता है डिले हो जाए आपका, लेकिन ऐसा नहीं है कि जो री एग्ज़ाम और एग्ज़ाम कैंसिल की जो संभावना है वो बहुत ज़्यादा कम है, ठीक है। बाकी आपको एक बैकअप लेके चलना है, अगर आप तैयारी है तो आप दूसरे एग्ज़ाम की भी बराबर अपनी तैयारी रखिए और रनिंग की भी तैयारी रखिए। डॉक्यूमेंट वगैरह से संबंधित मैंने पूरी जानकारी दी हुई है कि कौन-कौन से आपको डीबी के लिए डॉक्यूमेंट चाहिए होंगे। अगर आपने नहीं देखा है तो वो वीडियो देख लीजिए और वो सारे डॉक्यूमेंट अपने कंप्लीट कर लीजिए, ठीक है। और अच्छे से तैयारी करते रहिए। और अगर आप इस चीज़ को लेके इंश्योर हैं कि आप रनिंग कंप्लीट कर लेंगे लास्ट के सात आठ दिन में तैयारी करके, तो आप दो टाइम की जगह एक टाइम दौड़ना शुरू कर सकते हैं, मतलब एक टाइम आप अपनी तैयारी भी रख सकते हैं। ये चीज़ आप पर टोटली डिपेंड करती है, मैं आपको नहीं सजेस्ट करूंगा कि आप एक टाइम दौड़िए दो टाइम दौड़िए, ये आपकी बॉडी कैपेसिटी पर भी डिपेंड करता है। चलिए, वीडियो आपको अगर पसंद आया तो वीडियो में नीचे कमेंट बॉक्स में जाके जय हिंद जरूर लिख दीजिएगा और मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद।